So hello दोस्तों, welcome back to our channel. Central bank of India CBI में सफाई कर्मचारी यानी कि SUB-STAFF की नई वैकेंसी आ गई है। अप्लाई ऑनलाइन करने का लास्ट डेट 9 जनवरी तक है। जो कैंडिडेट अभी तक अप्लाई नहीं किए हैं, इस फॉर्म को अभी अप्लाई कीजिए, लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिए। मैं बार बार आप लोग को अवेयर कर रहा हूँ। अच्छा खासा वैकेंसी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से पूरा जानकारी चेक कर लीजिएगा। फरवरी में आप लोग का एग्जाम होना है, तैयारी करने के लिए आप लोग को एक महीने का समय दिया गया है। डेली प्रैक्टिस सेट चैनल पर लगाइए। इस वीडियो में जनरल अवेयरनेस के पूरे 25 प्रश्नों को करने वाले हैं, जो कि आप लोग के एग्जाम्स के लिए बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आसान क्वेश्चन आते हैं इस एग्जाम में, इसलिए कम से कम टारगेट 20 प्लस का रखिए।
चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, ऐ मेरे वतन के लोगों गाने किसने लिखे हैं? Who has written the songs ऐ मेरे वतन के लोगों, बताइए। मनोज कुमार, प्रदीप, शैलेंद्र, रघुपति सहाय, फिराक। बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। ऐ मेरे वतन के लोगों, ये जो सॉन्ग है ये लिखा गया है प्रदीप जी के द्वारा। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखिए, प्रिज्म से गुजरने पर प्रकाश का कौन सा रंग अधिकतम विचलित होता है? Which colour of light is diverted maximum when passing through a prism? लाल, नीला, बैंगनी, हरा। तो देखिए जब प्रिज्म से कोई श्वेत प्रकाश एंटर करता है तो ये सात अलग अलग कलर में रिफ्लेक्ट हो जाता है। बैंगनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल, ये सात कलर में डिवाइडेड हो जाता है, जिसमें कि बैंगनी जो कलर है इसका जो विचलन होता है, मतलब कि जो डिवाइडेड होता है, ये सबसे ज़्यादा मैक्सिमम होता है, और लाल जो कलर होता है इसका सबसे कम होता है। बैंगनी जो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? Who was the first Muslim ruler to attack India? Muhammad Ghori, Muhammad bin Qasim, Mahmud Ghaznavi, Qutubuddin Aibak. बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। देखिए जो भारत पर पहला आक्रमण किया था मुस्लिम शासक, वो था मोहम्मद बिन कासिम। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कब पारित हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1935, 1936, 1946, 1948। बताइए इसका राइट आंसर हो जाएगा 1935। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो पारित हुआ था 1935 में हुआ था। फर्स्ट ऑप्शन इसका right answer. Next question, question number five, Godavari नदी महाराष्ट्र के किस जिले से निकलती है? Godavari river originate from which district of Maharashtra? Kolhapur, Nashik, Sangli, Solapur. बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है।
देखिए, जो गोदावरी नदी है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी, ये महाराष्ट्र राज्य से निकलती है और महाराष्ट्र के ये नासिक ज़िले से होकर निकलती है। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? Osborne Smith, Nana Bhoi Nani Palkhivala, Benegal Rama Rao, C Rajagopalachari. बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कौन थे भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के भारतीय गवर्नर कौन थे? इसमें जो ऑसबॉर्न स्मिथ हैं, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के सबसे पहले भारतीय गवर्नर थे। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? जो बारदोली सत्याग्रह हुआ था उसका नेतृत्व कौन किए थे? महात्मा गांधी, वल्लभ भाई पटेल, मोरारजी देसाई या राजेंद्र प्रसाद? देखिए, जो बारदोली सत्याग्रह हुआ था इसका नेतृत्व श्री वल्लभ भाई पटेल जी किए थे। सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है वल्लभ भाई पटेल जी को। Question number eight, Fatehpur Sikri की स्थापना किसने की? Who founded Fatehpur Sikri? Humayun, Jahangir, Akbar, Aurangzeb. Easy question है, बताइए। देखिए, जो फतेहपुर सीकरी है ना, इसकी स्थापना किया है अकबर। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, निम्न में से किस स्थान का संबंध गौतम बुद्ध के जन्म से है? Which of the following places is related to birth of Gautam Buddha? Sarnath, Lumbini, Kushinagar, Bodh Gaya. बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन का लेवल आप लोग का इसी टाइप का रहेगा। बताइए कि गौतम बुद्ध जी का जन्म कहाँ हुआ था? सारनाथ हुआ था, लुम्बिनी, कुशीनगर या बोध गया? देखिए, गौतम बुद्ध जी का जन्म हुआ था लुम्बिनी ग्राम में। लुम्बिनी गांव का नाम है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितने लोग पच्चीस में बीस सही कर पाते हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वालों को दी जाती है? The Jnanpith award is given to people of which area? देखिए, इंग्लिश में अलग अलग ट्रांसलेट हो सकता है तो आप लोग समझ जाइएगा। चिकित्सा, सामाजिक कार्य, साहित्य और सिनेमा। बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अवार्ड से रिलेटेड आप लोग के जितने भी क्वेश्चन हैं इस चैनल पर करा देंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, वृंदावन उद्यान, वृंदावन गार्डन ये कहाँ पे स्थित है, कहाँ पे लोकेटेड है? मथुरा में, मनाली, मैसूर, मोहाली। बताइए। देखिए, जो वृंदावन उद्यान यानी कि वृंदावन गार्डन जो है ये स्थित है मैसूर में। मैसूर में आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, कौन सा विटामिन रक्त के थक्के जमने में मदद करता है? Which vitamin helps in blood clotting? Vitamin A, vitamin K, vitamin B one, vitamin C. बताइए कौन सा विटामिन जो है ब्लड की क्लॉटिंग बनने में मदद करता है। देखिए जब शरीर के किसी भी पार्ट में से ब्लड निकलता है तो वहाँ पर जो थक्का जमता है ब्लड क्लॉटिंग, वो विटामिन के के चलते पॉसिबल हो पाता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, प्रसिद्ध गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है? In which state is the famous Golconda fort located? Madhya Pradesh, Karnataka, Bihar, Telangana. बताइए किस स्टेट में है गोलकुंडा किला। इसमें केवल जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन है, रीजनिंग और इंग्लिश के अगले वीडियो में कराएंगे। देखिए जो गोलकुंडा फोर्ट है, जो फेमस गोलकुंडा फोर्ट है, ये गोलकुंडा किला, ये आप लोग का तेलंगाना राज्य में है। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में है, ये नोट कर लीजिएगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखिए, पाकिस्तान के किस प्रांत में मोहनजोदड़ो स्थान स्थित है? In which province of Pakistan is the site of Mohenjodaro located? Balochistan, Sindh, Khyber Pakhtunkhwa, Punjab. देखिए जो मोहनजोदड़ो स्थान है ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में था। दूसरा ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number fifteen देखिए, कुचिपुड़ी किस राज्य की नृत्य शैली है? आंध्र प्रदेश, केरल, नागालैंड, कर्नाटक। बताइए, सभी कोई लगभग जानता होगा। कुचिपुड़ी जो नृत्य है ये है आंध्र प्रदेश का। जितने भी इम्पोर्टेंट नृत्य हैं ये आप लोग को अगले वीडियो में करा देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, इनमें से कोई नहीं। बताइए। देखिए ब्रह्म समाज के जो संस्थापक है ना, ये है राजा राम मोहन राय। आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार थोरियम वॉल्ट मौजूद है? In which state of India is the world largest thorium vault present in the world? Karnataka, Rajasthan, Gujarat, Kerala. कौन सा राज्य है बताइए। देखिए जो भारत का केरल राज्य है यहाँ पर सबसे ज़्यादा थोरियम का भंडार, विश्व का सबसे ज़्यादा थोरियम यहीं पर पाया जाता है। जो केरल राज्य है भारत का, फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Lord William Bentinck, Lord Canning, Lord Mountbatten, Lord Dalhousie. बताइए स्वतंत्र भारत के सबसे पहले गवर्नर जनरल कौन थे?
देखिए, स्वतंत्र भारत के जो पहले गवर्नर जनरल थे वो थे लॉर्ड माउंटबेटन। थर्ड ऑप्शन देखिए, लॉर्ड माउंटबेटन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, रंगभूमि जो उपन्यास है ये किस लेखक द्वारा लिखा गया है? रंगभूमि किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा रचित उपन्यास है? प्रेमचंद, हरिशंकर परसाई, धर्म भारती, विष्णु शर्मा। बताइए, Rangbhoomi is novel written by which famous writer? देखिए, जो रंगभूमि प्रसिद्ध उपन्यास है ये लिखा गया है प्रेमचंद जी के द्वारा। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, लास्ट 5 क्वेश्चन और हैं, देख कर जाइएगा। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of Reserve Bank of India? यानी कि आरबीआई का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहाँ है बताइए। नागपुर, दिल्ली, मुंबई, भोपाल। यही तैयारी करने का आप लोग का मौका है। अगर आप लोग फॉर्म भर दिए हैं तो पैसा आप लोग का वेस्ट नहीं जाना चाहिए। जमकर तैयारी कीजिए और सिलेक्शन लीजिए। ज़्यादा हार्ड एग्जाम नहीं होता है, पहले ही एग्जाम पर आप लोगों को फोकस करना है, सेकेंड एग्जाम एलिजिबिलिटी आप लोग निकाल लीजिएगा। तो देखिए, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई का जो हेड क्वार्टर है ये है मुंबई में। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिए गए हैं? Where is the word Satyameva Jayate taken from? Yajurveda, Atharvaveda, Mundakopanishad, Purana. बताइए सत्यमेव जयते ये शब्द कहाँ से लिया गया है? आप लोग को पता होगा, ये शब्द लिया गया है मुंडकोपनिषद से। थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of World Bank? Washington DC, Geneva, Hague या फिर पेरिस। बताइए, विश्व बैंक जो वर्ल्ड बैंक है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो देखिए, जो विश्व बैंक है ना, वर्ल्ड बैंक, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन डीसी में। वाशिंगटन डीसी कहाँ है? ये अमेरिका की राजधानी, कैपिटल ऑफ अमेरिका, समझ गए। तो विश्व बैंक का मुख्यालय आप लोग का हो गया वाशिंगटन डीसी में, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, बड़ा इमामबाड़ा स्मारक कहाँ स्थित है? Where is Bada Imambara memorial located? Lucknow, Varanasi, Kanpur, Prayagraj यानी कि इलाहाबाद। देखिए, आप लोग मैथ का तैयारी खुद से अपने से कीजिए, बाकी ये तीनों सब्जेक्ट का तैयारी मेरे ऊपर छोड़ दीजिए। जितना हो सकेगा मैं इस चैनल पर आप लोगों को तैयारी कराऊंगा एग्जाम तक। इसका आंसर देखिए क्या होगा। बड़ा इमामबाड़ा जो इस स्मारक है ये लोकेटेड है लखनऊ में। लखनऊ कहाँ है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है बड़ा इमामबाड़ा स्मारक। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय वैज्ञानिक कौन थे? The first Indian scientist to win the Nobel Prize was Amartya Sen, C V Raman, Hargobind Khorana, Subrahmanyan Chandrasekhar.
देखिए, जो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले प्रथम भारतीय थे, वैज्ञानिक थे, वो थे C V Raman, physics scientist थे। इनको फर्स्ट नोबेल पुरस्कार मिला था, जो कि ये प्रथम भारतीय वैज्ञानिक थे। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए लास्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन देखते हैं। ये आज का लास्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? Which of the following river fall into the Bay of Bengal? Ghaggar, Luni, Mahi, Chambal. कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है? देखिए, इसमें से जो घग्गर, लूनी, माही, ये तीनों नदी जो है ये गिरती है अरब सागर में। बाकी ये जो चंबल नदी है ये बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिरती है। फोर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो ये रहा CENTRAL BANK OF INDIA यानी कि सीबीआई के safai karmchari SUB-STAFF के टॉप 25 क्वेश्चन। ओरिजिनल पेपर से लिए गए क्वेश्चन थे। इसी टाइप से आप लोग को एग्जाम तक टेस्ट देना है। आप लोग इस वीडियो में बताइएगा आप लोग का कैसा टेस्ट रहा, कितने क्वेश्चन को सही कर पाए, जितना भी क्वेश्चन सही किए हैं ज़रूर एक बार कमेंट में बताइएगा। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।